गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर वी.के. मिश्रा from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिबरेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये जानकारी ज्यादा से ज्यादा लोगों तक भेजी जा सके। आज मैं बात करूंगा acid reflux की डायग्नोसिस के बारे में। Acid reflux is a very common problem. जब मैं acid reflux की बात करता हूं इसका मतलब यह है कि एसिड आपकी खाने की थैली से खाने की नली में पलट के आ रहा है। जो एसिड पलट के आएगा वो अपने साथ खाने को भी वापस ला सकता है या खाने की थैली के जो कंटेंट्स हैं उनको भी वापस लेके आ सकता है। आप जानते हैं कि acid reflux की जो प्रॉब्लम है तभी आती है जब खाने की नली और खाने की थैली के बीच का वाल्व है यह वास्तव में डैमेज हो जाए, ये कमजोर हो जाए या लूज हो जाए। अगर ऐसा होगा तो एसिड बार-बार खाने की नली में रिफ्लक्स होगा और आपको उसके सिम्टम्स आएंगे। अगर इस तरह की प्रॉब्लम है या acid reflux आपको हो रहा है तो वास्तव में उसके डायग्नोसिस के लिए क्या किया जाना चाहिए, इस सच्चाई को आपको समझने की जरूरत है। नाउ जहां तक जो acid reflux है उसको कैसे आइडेंटिफाई करें। अगर आप खुद अपने सिम्टम्स को देखें, आप खुद आइडेंटिफाई करें कि मुझे यहां कितनी जलन होती है, खट्टा पानी गले में आता है, एसिड ऊपर जाता है, तो वास्तव में आप अपने अगर सिम्टम्स को आइडेंटिफाई करें तो आप acid reflux की डायग्नोसिस खुद ही बना लेते हैं, डॉक्टर की जरूरत नहीं है। आप खुद समझ पाते हैं कि मुझे acid reflux हो रहा है अगर आप अपने जो I mean symptoms हैं उनको खुली आंख से देखें तो। इसके अलावा अगर आप हिट एंड ट्राई करते हैं, इन द सेंस कि आपको बार-बार एसिड की जो प्रॉब्लम इधर होती है, आपने एंटासिड पिए उससे रिलीफ आता है, आपने इनो पिया उससे रिलीफ आता है, उससे भी आप समझते हैं कि वास्तव में ये acid reflux है। तो अगर ओटीसी मेडिसिन आप लेते हैं, एंटासिड लेते हैं या इस तरह की चीज लेते हैं और उससे आपकी जलन वो सब खत्म हो जाते हैं, वो अपने आप में इस चीज को प्रूव करता है कि आपको acid reflux है, आपको किसी डॉक्टर की जरूरत ही नहीं है। नाउ अगर ये प्रॉब्लम परसिस्ट करती है तो आप डॉक्टर के पास जब जाते हैं तो दो काम होते हैं। नंबर वन, आपकी मेडिकल हिस्ट्री ली जाती है, आपके पूरे सिम्टम्स एन्यूमरेट किए जाते हैं, आप अपनी प्रॉब्लम बताते हैं, आप कोई दूसरी मेडिसिन खाते हैं वो बताते हैं, एंड आपका फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है कि कहीं कोई एबनॉर्मलिटी तो नहीं है जो वास्तव में acid reflux के लिए जिम्मेदार है। तो मेडिकल हिस्ट्री चाहिए एंड फिजिकल एग्जामिनेशन चाहिए जो इस चीज को डिटरमाइन करेगी कि आपको acid reflux क्यों हो रहा है। नाउ अगर acid reflux आपको हफ्ते में कई बार हो रहा है, अगर कई बार हो रहा है और आप ओटीसी मेडिसिन या बाजार में मिलने वाली जो दवाइयां होती हैं जैसे एंटासिड होते हैं उसे इस्तेमाल करते हैं, उससे ये कंट्रोल हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आप अपनी लाइफस्टाइल चेंज कर देते हैं, डाइट ठीक कर लेते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, उससे ये acid reflux ठीक हो जाता है, कुछ करने की जरूरत नहीं।
अगर जो है ये सब इन्हीं चीजों से ठीक हो जाते हैं सिम्टम्स, तो शायद आपको किसी इन्वेस्टिगेशन, किसी जांच की आवश्यकता ही नहीं है। लेकिन अगर ये एसिड जो रिफ्लक्स है हफ्ते में कई बार हो रहा है, ये आपको बार-बार हो रहा है या आपको रात में परेशान कर रहा है, इसका मतलब यह है कि ये जो कंडीशन है शायद क्रॉनिक हो गई है। अगर ये कंडीशन क्रॉनिक हो गई है तो इसको इन्वेस्टिगेशन या जांचों की जरूरत पड़ सकती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि इन्वेस्टिगेशन करके ये रूल आउट करना पड़ेगा कि कहीं आपको गैस्ट्रो ईसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज तो नहीं हो गई है। बार-बार एसिड रिफ्लक्स होने के चलते आपकी खाने की नली और नीचे का जो वाल्व है या लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर है, कहीं ये डैमेज तो नहीं हो गए हैं, इसके चलते ये पूरी प्रॉब्लम तो नहीं हो गई है। इसे कहते हैं जीईआरडी या gastro oesophageal reflux disease. Now इसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए the most important thing is upper GI endoscopy. जो अपर जीआई एंडोस्कोपी है इसे गोल्ड स्टैंडर्ड माना जाता है। जब हम अपर जीआई एंडोस्कोपी करते हैं तो जो एंडोस्कोप, जो एक रबर की ट्यूब होती है जिसके सामने कैमरा होता है, लाइट होती है, वो यहां से पास होती है, तो खाने की नली के अंदर का स्ट्रक्चर हम चेक करते हैं कि इसमें कहीं कोई डैमेज तो नहीं है। हम ये देखते हैं कि खाने की नली के नीचे का जो वाल्व है या लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर है, ये डैमेज तो नहीं है, ये लूज तो नहीं है, या इसमें कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। हम देखने की कोशिश करते हैं कि आपको कहीं इस लेवल पर कोई हर्निया या हाइटस हर्निया डेवलप तो नहीं हो गया है। हम खाने की थैली के अंदर भी एग्जामिन करते हैं स्टमक में कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि स्टमक से आगे जाने वाला जो रास्ता है उसमें कोई ब्लॉक है जिसके चलते प्रॉब्लम है, जिसे कहते हैं गैस्ट्रिक आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन। तो जो upper GI endoscopy is the gold standard. ये आपके स्ट्रक्चर को, डैमेज को आइडेंटिफाई करेगी, आपके इसोफेजियल स्फिंक्टर को जो है चेक करेगी, हाइटस हर्निया को रूल आउट करेगी, एंड खाने की थैली के आगे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है उसको भी ध्यान से देखेगी। Now the next one is the Bravo wireless oesophageal pH monitoring. This is one of the advance devices. ये भी एंडोस्कोपी की मदद से की जाती है। एंडोस्कोपी के द्वारा आपके खाने की नली में एक छोटा सा, इसकी सरफेस पर छोटा सा कैप्सूल एक अटैच कर दिया जाता है। ये जो कैप्सूल होता है वास्तव में ये मॉनिटर करता है कि आपकी खाने की जो नली है उसमें पीएच का जो लेवल है या एसिड का जो लेवल है उसमें क्या वेरिएशन हो रहा है। जब आप कुछ नहीं खा रहे होते हैं, रेस्ट कर रहे होते हैं, तो पीएच कितना होता है, जब आप खाना खाते हैं तो पीएच कितना होता है, खाना खाने के बाद पीएच कितना होता है या एसिड कितना होता है, रात में जब आप सो रहे होते हैं तो एसिड कितना होता है, आपकी अलग-अलग जो एक्टिविटीज हैं उनके दौरान एसिड कितना होता है। तो खाने की नली में जो एसिड का लेवल है उसको हम मॉनिटर कर, मॉनिटर करते हैं by way of Bravo wireless oesophageal pH monitoring. This is advance device. अगर ये सिम्टम बार-बार हैं तो पीएच मॉनिटरिंग इसके जरिए की जाती है। The next one is the oesophageal manometry. Oesophageal manometry से हम आपकी जो खाने की नली है उसमें वास्तव में जो प्रेशर है इसके के जो मूवमेंट है उनको देखते हैं। एक स्मॉल वायर पास किया जाता है in we want to look into कि आपकी जो खाने की नली है उसकी पेरिस्टालसिस कैसी है, आपका जो नीचे का वाल्व है उसका प्रेशर कैसा है, ऐसा तो नहीं है कि उसका प्रेशर गड़बड़ हो रहा है जिसके चलते आपको बार-बार रिफ्लक्स होके ऊपर की तरफ आ रहा है। तो oesophageal manometry is the next investigation जो आपको जरूरत पड़ सकती है। The next one is the oesophageal pH and impedance monitoring. यह वास्तव में वायर पास किया जाता है, इन पीएच की जो मॉनिटरिंग है वो इस प्रोब के थ्रू की जाती है। The next one is the barium swallow. वास्तव में ये जो इन्वेस्टिगेशन है बहुत कम यूज होता है आज की तारीख में फॉर दिस प्रॉब्लम, लेकिन कभी-कभी हम बेरियम स्वेलो, ये एक्सरे है जिसे यूज करते हैं, आप बेरियम नाम की दवा पीते हैं और अंडर फ्लोरोस्कोपी हम एक्सरे में देखते हैं, रिकॉर्ड करते हैं कि what is really going on. अगर हम बेरियम स्वेलो करते हैं तो अगर खाने की नली में कहीं कोई नैरोइंग है या कहीं सिकरापन है, कहीं कोई ब्लॉक है, तो वो इजीली आइडेंटिफाई हो जाता है। अगर हाइटस हर्निया है वो इजीली आइडेंटिफाई हो जाता है। और आपकी जो खाने की नली है उसमें जो कॉन्ट्रैक्शंस कैसे हैं या रिगर्जिटेशन हो रहा है तो फोर्स कैसा है रिगर्जिटेशन का, वो भी बेरियम स्वेलो से हमें पता लग जाता है। एंड कभी अगर खाने की थैली में कोई प्रॉब्लम है, खाने की थैली के आग-, आगे का रास्ता बंद हो रहा है, तो जो बेरियम स्वेलो है उसे भी आइडेंटिफाई करता है। But in the I mean, uh, invent of, uh, endoscope, जो बेरियम स्वेलो की जो यूजल, यूज है या इसकी जो एक यूजेबिलिटी है वो अब बहुत कम हो गई है, इसलिए कि बहुत सारे जो आई मीन आंसर्स हैं वो हमें अपर जीआई एंडोस्कोपी रेडिली देती है। फिर भी कभी-कभी हमें बेरियम स्वेलो की जरूरत पड़ती है। तो अगर हम ध्यान से देखें कि अगर acid reflux है जो ज्यादा प्रॉब्लम नहीं कर रहा है उसे आप खुद आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर acid reflux है कभी-कभार होता है, आपको किसी डॉक्टर की जरूरत नहीं है, ओटीसी मेडिसिन, एंटासिड, लाइफस्टाइल, इनसे काम चलेगा। अगर जो, जो acid reflux है हफ्ते में कई बार हो रहा है और आपको रात में प्रॉब्लम कर रहा है, आपकी क्वालिटी लाइफ गड़बड़ कर रहा है, तो आपको इन्वेस्टिगेशन एंड डॉक्टर से कंसल्टेशन करने की जरूरत है। ये जो इन्वेस्टिगेशन की जो प्रोफाइल मैंने आपके सामने रखी, अगर इनको कंडक्ट किया जाए तो acid reflux का कॉज, acid reflux की सीवियरिटी और acid reflux के चलते अंदर होने वाला डैमेज, उनको तीनों को आइडेंटिफाई किया जा सकता है। इनको आइडेंटिफाई किया जाएगा तो इनको ट्रीट किया जा सकता है और इनको ट्रीट किया जाएगा तो आपकी जो क्वालिटी लाइफ है वो अप टू द मार्क हो जाएगी। अगर आप समझते हैं कि acid reflux को समझने में जो टेस्ट होते हैं उनको समझने में यह वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं डॉक्टर वी.के. मिश्रा from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.